PFI Popular Front of India जो है वो भी काफ़ी समय से सुर्खियों में है। लगातार हम देख रहे हैं कि ट्विटर, फेसबुक जैसे डिजिटल माध्यमों में भी काफ़ी ट्रेंड चला जा रहा है। छत्तीसगढ़ राष्ट्रवादी संघ ने भी ट्विटर में भी बैन PFI को लेकर ट्रेंड चलाया था। इसे आप कैसे देखते हैं?
देखिए, PFI का जो आपने फुल फॉर्म बताया वो तो कागज़ में है, उसका एक्चुअल फुल फॉर्म है Pakistan funded property in India. ये पूरा का पूरा पाकिस्तान से इसका फंड होता है, रास्ता इसका गल्फ कंट्री से होके पाकिस्तान के थ्रू यहाँ आता है। हमारे देश के बहुत सारे नौजवान वो विदेशों में, गल्फ कंट्रीज़ में, अरबी अरब कंट्रीज़ में काम करते हैं। उनके माध्यम से ये पैसा सिर्फ टेरर फंडिंग के लिए और अन्य माध्यमों के लिए यहाँ लाया जाता है। ये आप अगर इसमें थोड़ा पीछे जाएंगे तो आपको एक संगठन ध्यान आएगा, सिमी। सिमी एक इस्लामिक संगठन था जो कि स्टूडेंट इस्लामिक संगठन के नाम से एक्टिव था। वो भी आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त था, उसको बैन किया गया। आप कल सिमी बैन किए थे, आज आप PFI बैन करेंगे, कल डीएफआई आ जाएगा। आप रोज़ बैन करते रहेंगे, हाथ में कुछ नहीं आएगा। इस बार वर्तमान सरकार ने जो चोट की है, सीधा सीधा इनकी फंडिंग पे चोट की है। सीधा ऐसे लोगों को पकड़ा है जो डायरेक्ट सोर्स थे इनकी फंडिंग के, कि जैसे ही फंडिंग खत्म होगी, जितने एनजीओ को बीते दिनों में आप जाएंगे तब इस इस कालांतर में जो एनजीओ के ऊपर जो बहुत बड़ा एक हमला किया था वर्तमान सरकार ने, केंद्र की सरकार ने, उससे हमें बहुत बेनिफिट मिला था। ये इस वजह से बहुत बरगलाए हुए थे। बरगलाने की वजह से इन लोगों ने कुछ गलत कदम उठाए। उस गलत कदम को पकड़ते हुए ही केंद्र की सरकार ने, अमित शाह जी ने इतना बड़ा कदम उठाया और जितने ये छुपे हुए बिल के अंदर घुसे हुए जितने जहरीले सांप थे सबको पकड़ पकड़ के अंदर किया। आप भविष्य में देखिएगा कि इससे बड़े बड़े डिसीजन आएंगे, इतने बड़े बड़े कानून आएंगे कि ऐसी जितनी भी ये PFI, DFI, SIMI, ये सारे लोगों को ख़त्म कर देगी सरकार।
हम।